प्यारे बच्चे और बच्चियाँ, क्लास फाइव से लेकर के एट तक के बच्चे और बच्चियों के लिए संज्ञा पढ़ेंगे हिंदी ग्रामर में। हम इन आँखों से जो कुछ देखते हैं, उन सब का कुछ न कुछ नाम होता है। आकाश, बादल, चाँद, सूरज, तारे, पेड़, पहाड़, पानी, मछली, खिचड़ी, पिंजा, चॉकलेट, खीर आदि सब का नाम है। हमारे मन में जो भाव आते हैं, उनके भी क्या है? नाम है। क्रोध, मित्रता आदि। इन नामों को संज्ञा कहते हैं। संज्ञा अर्थात नाम। किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान, प्राणी और भाव आदि के नाम को संज्ञा कहते हैं। यहाँ यह ध्यान रखना चाहिए कि वस्तुएँ संज्ञा नहीं होती हैं। उनके लिए प्रयोग किए जाने वाले शब्द ही संज्ञा होते हैं। संज्ञा के भेद। संज्ञा के तीन भेद होते हैं। पहला है व्यक्तिवाचक संज्ञा, दूसरा जातिवाचक संज्ञा, तीसरा भाववाचक संज्ञा। तो पहले हम व्यक्तिवाचक संज्ञा को देखेंगे। जिन शब्दों से किसी विशेष व्यक्ति, स्थान और वस्तु का पता चलता है, उसे व्यक्तिवाचक संज्ञा कहते हैं। व्यक्ति में जैसे रश्मि, राकेश, सुषमा, सुधीर, प्रीति, रमन, हेमचंद आदि। स्थान है हैदराबाद, न्यूयॉर्क, इटली, चांदनी चौक, मथुरा आदि। वस्तु है रामायण, क्या है? पुस्तक है। रसगुल्ला मिठाई है। पपीता फल है आदि। अब इसको जातिवाचक संज्ञा देखेंगे। जिन संज्ञा शब्दों से वस्तुओं, प्राणियों, पदार्थों और स्थान आदि की पूरी जाति का पता चलता है, उन्हें जातिवाचक संज्ञा कहते हैं। वस्तु, तेल, चीनी, पीतल, सब्जी, कार, पंखा, नल, पापड़ आदि। प्राणी है चींटी, हाथी, बिल्ली, चूहा, आदमी, औरत, बच्चा आदि। स्थान गली, गांव, बाजार, दुकान आदि। अब भाववाचक संज्ञा देखेंगे। जिन संज्ञा शब्दों से प्राणियों, व्यक्तियों, वस्तुओं आदि के गुण, दोष, कार्य, दशा और भाव का पता चलता है, उन्हें भाववाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे बचपन, बुढ़ापा, घबराहट, महानता, कायरता, सुंदरता आदि। अब इतना ही आप सभी बच्चे और बच्चियां जो संज्ञा हम पढ़ाए हैं और संज्ञा का भेद तीन होते हैं, व्यक्तिवाचक, जातिवाचक, भाववाचक, ये तीनों को हमने बता दिया आपको। आप इसको देख करके आप लिख लीजिएगा और इसको चेक कराएंगे।